हेलो दोस्तों, Drishti Teaching Exams के यूट्यूब चैनल पे आपका फिर से स्वागत है। मेरा नाम है संजूर और आज हम आपके साथ फिर मिल रहे हैं एक नए चैप्टर के साथ, जिसके हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे डिस्कशन करेंगे। तो जैसा कि पता है कि हम लोग CTET के कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं चैप्टर वाइज, और आपको नए नए ट्रिक या कह सकते हैं नए नए कॉन्सेप्ट आपको सिखा रहे हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकता है। तो यहाँ पे आपको दिख पा रहा होगा कि हम लोग जो चर्चा कर रहे हैं वो है CTET, है ना, सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, या हिंदी में कहें तो केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा। मतलब आपको टीचर बनने के लिए जो एग्ज़ाम दिया जाता है, है ना, इनिशियल एग्ज़ाम कह सकते हैं, प्रारंभिक एग्ज़ाम जो कह सकते हैं, वही परीक्षा की जब आप तैयारी कर रहे होते हैं तो आपको बहुत तरह की परेशानी आती है। खास करके गणित की बात करें तो हम लोग इसलिए गणित के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे अभी फ़िलहाल डिस्कशन कर रहे हैं। उसके बाद हम आपको बहुत अच्छे तरीके से चैप्टर वाइज हम आपको कॉन्सेप्ट भी पढ़ाएंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि आज हम लोग का जो टॉपिक होगा वो होगा गणित एवं शिक्षा शास्त्र कक्षा 6 से 8, जिसको कि हम लोग पेपर 2 के भी नाम से जानते हैं। पेपर 2 मतलब कक्षा 6 से 8 और पेपर 1 का मतलब कक्षा 1 से 5। मतलब आप जब 6 से 8 कक्षा के लिए जब पेपर दे रहे होंगे, इसका मतलब है कि आप कक्षा 6 से 8 के बच्चों को पढ़ाएंगे, है ना। उसके बच्चों को पढ़ाने के लिए आपको परीक्षा देनी है। इसमें हम लोग गणित एवं शिक्षा शास्त्र पे डिस्कशन करेंगे। गणित एवं शिक्षा शास्त्र के अंदर दो टॉपिक है, एक है कंटेंट, एक है पेडागोजी। तो हम लोग अभी फिलहाल कंटेंट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे डिस्कशन कर रहे हैं चैप्टर वाइज। उसके बाद हम लोग पेडागोजी पे भी चर्चा करेंगे जो कि प्रीवियस ईयर का ही होगा। अभी फिलहाल इसलिए कंटेंट पे चर्चा कर रहे हैं क्योंकि कंटेंट का वेटेज ज़्यादा है 20 क्वेश्चन और पेडागोजी का वेटेज है 10 क्वेश्चन। अगर आप 20 में आराम से इसमें देखा जाए तो क्वेश्चन उतना लेंदी नहीं आता, 17-18 क्वेश्चन आप आराम से सॉल्व कर सकते हैं। पेडागोजी में भी 5-6 क्वेश्चन आप कर सकते हैं सॉल्व, आप अगर आप हमारे साथ जुड़े रहते हैं एग्जाम तक। तो चलिए हम सीधे बताएं कि आज का चैप्टर होगा महत्तम समापवर्तक तथा लघुत्तम समापवर्तक, मतलब highest common factor and lowest common multiple. यहाँ पे दो वर्ड दिख रहा होगा आपको, एक फैक्टर और एक मल्टीपल। बहुत अंतर है दोनों में और बहुत ही इंपॉर्टेंट भी हो जाता है। सबसे पहले वर्ड है फैक्टर और दूसरा है मल्टीपल। पहले आप इसको समझ लीजिए, उसके बाद आपको LCM HCF समझ में आ जाएगा। फैक्टर को हिंदी में हम लोग गुणनखंड भी कहते हैं, गुणनखंड, और इसको गुणज कहते हैं।
क्या मतलब होता है दोनों का? गुणनखंड का मतलब यह होता है कि किसी भी संख्या, मतलब कोई भी संख्या दी गई होती है तो उसके कितने गुणनखंड है, वो कितनी संख्याओं से भाग लगती है। गुणज का मतलब है कि वो संख्या का मल्टीपल, मतलब टेबल, उस संख्या का जितना भी मतलब टेबल आप पढ़ सकते हैं वो सारा गुणज होता है। जैसे कि सपोज एग्जांपल से समझाने की कोशिश करें तो कोई संख्या अगर 16 है तो हम कहेंगे कि 16 का क्या क्या फैक्टर हो सकता है। तो देखिए फैक्टर कहाँ से स्टार्ट होगा, 1 से। तो 1 2 4 8 16 हम कहेंगे ये इसका फैक्टर है। अगर हम इसके मल्टीपल की बात करें तो 16 का मल्टीपल है 16 दूना बत्तीस, सोलह तीन अड़तालीस, सोलह चौके चौसठ, सोलह पचे अस्सी, इस तरह करके ये चलता रहेगा। तो डिफरेंस क्या हुआ? डिफरेंस ये है कि जो फैक्टर है ना वो एक से स्टार्ट होके उस संख्या तक ही जो हो सकता है, मतलब मैक्सिमम जो फैक्टर होगा वो संख्या खुद ही हो सकता है, उससे बड़ा नहीं हो सकता। मतलब संख्या का फैक्टर संख्या के बराबर या उससे छोटा होता है। वन टू फाइव में एक क्वेश्चन सीधा सीधी यही पूछा गया था कि संख्या का जो फैक्टर है या संख्या का जो गुणनखंड है वो क्या हो सकता है, संख्या या उससे छोटा, संख्या या उससे बराबर, या संख्या के बराबर या संख्या के बराबर नहीं। ऐसा चार ऑप्शन था। तो सीधा सीधा इसमें लिखना था कि संख्या या उससे कम, और गुणज का मतलब है था संख्या या उससे कितने भी बड़े, मतलब इसका कोई लिमिट नहीं है, ये अनलिमिटेड चलता रहता है, ठीक है ना। तो यही दोनों में डिफरेंस है। फैक्टर का जो कॉन्सेप्ट है वो कहीं ना कहीं HCF के साथ जाता है और मल्टीपल का कॉन्सेप्ट कहीं कहीं LCM के साथ जाता है, क्योंकि यहाँ पे आप साफ देख पा रहे होंगे एम का मतलब मल्टीपल, एफ का मतलब फैक्टर। मतलब फैक्टर से आप HCF निकाल पाएंगे और मल्टीपल से आप LCM निकाल पाएंगे। आप इस बात को समझें, हम क्वेश्चंस करेंगे वहां पे आपको ज्यादा बेटर समझा पाएंगे। एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, एक्स स्क्वायर माइनस तेरह एक्स प्लस चालीस, x square minus x minus twenty, x square minus x plus twenty का एक सार्वगुणनखंड मतलब कॉमन फैक्टर क्या होगा। तो कॉमन फैक्टर होने का मतलब है कोई भी संख्या का मान लेते हैं कि 16 का फैक्टर क्या होगा, दो होगा, मतलब दो जो है ना वो 16 को भाग कर रहा है, दो 16 को भाग कर रहा है। फैक्टर क्या होता है ना कि किसी भी संख्या को भाग करता है, जो दी गई संख्या है उसको भाग करता है। इसका मतलब है कि चारों ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन इस तीनों को एक साथ भाग कर रहा होगा। एक साथ बोले तो कि मतलब ऐसा ना हो कि एक को कर रहा हो दूसरे को ना कर रहा हो, ऐसा नहीं, तीनों को एक साथ भाग कर रहा होगा। और वो कहीं ना कहीं क्या होता है पता है, HCF भी कहलाता है। जब मान लेते हैं दो तीन संख्या दी गई हो एक्स वाई जेड, को एक ऐसी संख्या ए जो तीनों को भाग कर रहा हो ना, तो ए जो है ना वो कहीं ना कहीं HCF होता है। इसको हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कहते हैं। लेकिन ध्यान रहे वो हाईएस्ट भी होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि छोटा हो। क्यों, एक बात बताते हैं आपको। जैसे कहें बारह, सोलह और चौबीस। तो बारह, सोलह, चौबीस का अगर हम हाईएस्ट कॉमन फैक्टर की बात करें ना तो चार होगा। ये तीनों संख्या चार से भाग लग रहा है, क्या दो से भी तो भाग लग रहा है ना? तो चार और दो में अगर हम बात करें कौन है HCF, तो HCF मेरा ये है, ये नहीं हो सकता। दो से भाग बेशक लग रहा है तीनों, लेकिन HCF ये होगा क्योंकि इसका नाम ही हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। एक ऐसी संख्या जो सबसे बड़ी भी हो और दी गई संख्या को भाग भी करे, ठीक है ना। इस बात का मतलब ये कह सकते हैं डिफिनेशन है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर या HCF का। समझ गए होंगे। तो हम कैसे इसको चेक करते हैं, देखिए इसका तरीका क्या है, आप अब ध्यान से समझिएगा, बहुत आसान है। कि पहला है एक्स स्क्वायर माइनस तेरह एक्स प्लस फोर्टी, है ना, एक्स स्क्वायर माइनस तेरह एक्स प्लस चालीस। अब हम इसका सबसे पहले क्या चेक करेंगे कि ये इससे भाग लग रहा है, है ना, ये इससे और ये इससे। तो x minus eight है ना, इसको आप थोड़े देर के लिए लिखिए x minus eight equal to zero और x का मान आठ। ये जो x का मान आठ है, ये तीनों पे पुट करके देखेंगे क्या वो जीरो दे रहा है कि नहीं। अगर जीरो दे देता है तो मेरा वो फैक्टर है, मतलब एक्स स्क्वायर माइनस तेरह एक्स प्लस चालीस, इसमें रखेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए आठ गुना आठ चौंसठ माइनस तेरह गुना आठ प्लस चालीस, इसको देखेंगे तो चौंसठ चालीस एक सौ चार माइनस एक सौ चार जीरो होता है। अच्छी बात है। एक्स स्क्वायर तीनों भी होना चाहिए ना भाई, ये भी तो कंडीशन है। तो यहाँ करेंगे आठ गुना आठ चौंसठ माइनस आठ माइनस बीस, चौंसठ माइनस अट्ठाईस कभी भी जीरो नहीं होगा। तो यहाँ पे ये फेल कर गया, मतलब ये इसका फैक्टर नहीं है तीनों का, तो हम हटा देते हैं क्योंकि हमको तीनों को देखना है एक साथ। अब देखिए आप इसको और इसको अभी होल्ड कर दीजिए, कोशिश ये करिए कि पॉजिटिव नंबर लें तो बहुत अच्छा है, क्योंकि x plus ten is equal to zero लिखेंगे ना तो x का मान यहाँ माइनस दस आएगा। तो हम इसको ले लेते हैं डी वाले को कि x minus five is equal to zero, तो x का मान यहाँ पे क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, बारी बारी से पांच रख के चेक करेंगे। पहला है एक्स स्क्वायर माइनस तेरह एक्स प्लस चालीस, देखिए अगर हम पांच रखें तो पांच गुना पांच पच्चीस, तेरह गुना पांच पैंसठ और प्लस चालीस, देख लीजिए चालीस पच्चीस पैंसठ और माइनस पैंसठ is equal to zero हो गया। अगर हम इसमें रखें x square minus x minus twenty, तो देखिए पाँच गुना पाँच पच्चीस माइनस पाँच माइनस बीस, तो क्या हो जाएगा पच्चीस माइनस पच्चीस is equal to zero, ये भी हो गया। तीसरा है एक्स स्क्वायर माइनस नौ एक्स प्लस बीस, इसको सॉल्व करेंगे तो पाँच गुना पाँच पच्चीस माइनस नौ गुना पाँच पैंतालीस प्लस बीस, तो देखिए पच्चीस बीस पैंतालीस, पैंतालीस में पैंतालीस घटा देंगे तो मेरा आंसर हो जाएगा जीरो। मतलब तीनों में अगर जीरो दे रहा है मतलब ये इसका फैक्टर है, ये इसका फैक्टर है और ऑप्शन एक ही सही होता है। तो अब हम इसको और इसको चेक नहीं करेंगे, ये तो ऑलरेडी गलत था ही। ये आपका CTET 2022 का प्रश्न था और बहुत ही शानदार, बहुत ही सुंदर प्रश्न था। तो आप इसको दोबारा अच्छे से वीडियो देखिएगा तो समझ में आ जाएगा। हालांकि यहाँ पे आपको समझ आ ही गया होगा, लेकिन अगर थोड़ा भी कंफ्यूजन हो तो आप दोबारा वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम अगले क्वेश्चंस को चलते हैं, देखते हैं। ठीक, अगले क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। क्वेश्चन है कि प्रश्न जो है सात सौ सड़सठ सत्ताईस सौ तिहत्तर का LCM उसके HCF का के गुना है तो के का मान ज्ञात करें। अब देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। दो संख्या है क्या, सात सौ सड़सठ और सत्ताईस सौ तिरसठ, सात सौ सड़सठ और सत्ताईस सौ तिहत्तर है। एक बार इसको आपको HCF निकालना है, एक बार LCM निकालना है। लेकिन कंडीशन क्या है ना कि जो उसका LCM है ना, HCF का के गुना है। के गुना का मतलब कुछ भी हो सकता है, तो वही तो के का मान पूछा जा रहा है। तो सबसे पहले हम HCF निकाल लेते हैं। HCF निकालने का क्या तरीका है, जो छोटी संख्या है उससे हम बड़ी संख्या को भाग दे देते हैं। तो ये तीन बार में हो जाएगा। देखिए सात तीन इक्कीस दो, छः तीन अठारह दो बीस दो, सात तीन इक्कीस दो तेईस, तीन में एक गया दो सात, चार सौ बहत्तर। अगर इससे हम फिर सात सौ सड़सठ को भाग करें तो चार सौ बहत्तर, सात में दो गया पाँच, सोलह में सात गया नौ, छः में चार गया दो, फिर भाग करेंगे चार सौ बहत्तर, दो सौ पंचानवे, बारह में पाँच गया सात, सोलह में नौ गया सात, एक सौ सतहत्तर, यहाँ दो सौ पंचानवे हो जाएगा एक बार में एक सौ सतहत्तर, पंद्रह में सात गया आठ, फिर उसके बाद यहाँ पे क्या हो जाएगा, आठ में सात गया एक और दो में एक गया एक, एक सौ अट्ठारह। तो एक सौ अट्ठारह से फिर एक सौ सतहत्तर को भाग करेंगे तो एक सौ अट्ठारह, सत्रह में आठ गया नौ, छः में एक गया पाँच, उनसठ, फिर एक सौ अट्ठारह पे जाएंगे। जब तक ये जीरो नहीं होता हम लोग भाग देते रहते हैं। जैसे जीरो हो गया वहीं पे इसका HCF पता लग गया उनसठ, है ना। ये तो आपको आता ही होगा, बचपन में किए ही होंगे। तो HCF हो गया 59, ठीक है। अगर HCF आपने 59 निकाल लिया, इसका ये मतलब हुआ कि आपने आधा काम कर लिया। अब क्वेश्चन में कह रहा है कि HCF का के गुना LCM है, ठीक है भाई, HCF का के गुना है ना, HCF का के गुना क्या है, LCM है, कोई दिक्कत? HCF का के गुना LCM है, तो HCF कितना है यहाँ पे देख पा रहे हैं उनसठ, तो उनसठ गुना के is equal to क्या है, LCM है। उनसठ गुना के क्या है, LCM है, तो उनसठ के मेरा LCM आ गया। एक फॉर्मूला आपको बताते हैं जो बहुत ही शानदार और काम का है। फर्स्ट नंबर गुना सेकेंड नंबर इक्वल टू LCM Guna HCF होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना, ये होता है, इंपॉर्टेंट है। पहला नंबर क्या है सात सौ सड़सठ, दूसरा नंबर है सत्ताईस सौ तिहत्तर is equal to LCM है मेरा उनसठ गुना के और HCF है मेरा उनसठ। तो के का मान नहीं निकालेंगे आप आराम से, सात सौ सड़सठ गुना सत्ताईस सौ तिहत्तर अब बटे उनसठ गुना उनसठ। जब आप इसको सॉल्व करेंगे ना तो देखिए बहुत आसानी से ये उनसठ से ये तेरह बार में कट जाता है। देख लीजिए तेरह नमा सत्रह से ग्यारह, तेरह पचे पैंसठ, ग्यारह छिहत्तर, और ये कट जाएगा। इसको चाहे तो आप सत्ताईस सौ तिहत्तर को उनसठ से एक बार भाग करके देख लीजिए, तो उनसठ से पाँच तिया पंद्रह, पाँच पचे पच्चीस, नौ पचे पैंतालीस, चार, पाँच पचे पैंतालीस, पाँच पचे पच्चीस, चार, तो चार बार में कटाइए। नौ, नौ चौके छत्तीस, तीन, पाँच चौके बीस, तीन, तेईस, सात में छः गया एक, सात में तीन गया चार, चार सौ तेरह। उसके बाद नौ सत्ते तिरसठ है ना, नौ सत्ते तिरसठ, तो तीन छः पाँच सत्ते पैंतालीस, हाँ, पाँच सत्ते पैंतीस, छः इकतालीस, मतलब यहाँ पे कितना हो जाएगा फोर्टी सेवन। ये फोर्टी सेवन बार में ये कट जाएगा। अब फोर्टी सेवन को तेरह से गुना करते तेरह सत्ते इक्यानवे, नौ, तेरह चौके बावन, नौ इकसठ, मतलब छः सौ ग्यारह जो है ना वो किसका मान आ गया, के का। और यही आपसे पूछा गया था कि के का मान क्या होगा। तो इंपॉर्टेंट बात इसमें क्या है, ये है, आपको ये याद रखना है। क्या याद रखना है, ये first number into second number is equal to LCM into HCF into LCM into HCF. चलिए, ये CTET 2022 का प्रश्न था, ये CTET 2022। अगले क्वेश्चन को देखते हैं कि चार विभिन्न घंटियां हैं जो क्रमशः 6 सेकेंड, 8 सेकेंड, 12 सेकेंड और 18 सेकेंड के अंतराल पे बजती है। यदि ये घंटियां एक साथ 9 बजे सुबह बजती है तो पुनः एक साथ किस समय पर बजेगी। 9 बजे सुबह क्यों बोला, क्योंकि एएम का मतलब ही होता है सुबह। जब भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो आप याद रखिएगा यहाँ पे साफ साफ LCM के बारे में बात हो रहा है। 6, 8, 12 और 18 का आपको LCM ले लेना है। छः बारह, सॉरी छः के बाद आठ है, आठ के बाद बारह है, बारह के बाद अट्ठारह है। इसका जब LCM लेंगे देखिए तीन दूना छः आठ, या सबसे पहले दो से करते हैं ना, क्योंकि प्राइम नंबर सबसे पहले दो आता है। कोशिश ये कीजिएगा कि सबसे पहले दो से लें, दो तिया छः, दो छः के आठ, दो छः के बारह, दो नमा अठारह। फिर करें दो से, दो दूना चार, दो तिया छः, नौ, है ना। फिर तीन से कर लेते हैं, एक दो एक तीन, तीन दूना छः तिया अठारह, चौके बहत्तर, मतलब LCM क्या आ गया भाई बहत्तर सेकेंड। मतलब ये जो चारों घंटियां हैं ना एक साथ बहत्तर सेकेंड के बाद दोबारा बजेगी। लेकिन बहत्तर सेकेंड को अगर मिनट में कन्वर्ट करें तो देखिए क्या हो जाएगा, एक मिनट बारह सेकेंड।
एक मिनट बारह सेकंड, क्योंकि बहत्तर का मतलब है साठ प्लस बारह, साठ सेकंड प्लस बारह सेकंड, साठ सेकंड का मतलब एक मिनट बारह सेकंड। तो एक मिनट बारह सेकंड के बाद बजने का मतलब है नौ बजे से अगर इसमें एक मिनट बारह सेकंड जोड़ दें, है ना, एक मिनट बारह सेकंड जोड़ दें तो कितना हो जाएगा, नौ बज के एक मिनट बारह सेकंड, और यही मेरा उत्तर हो जाएगा नौ बज के एक मिनट बारह सेकंड। ए एम, ए एम था तो ए एम लगा हुआ है यहाँ। तो मेरा सही जवाब है बी, और बहुत ही शानदार क्वेश्चन था। संख्या 450, 825, 675 के LCM और HCF का अंतर ज्ञात करना है। इसमें कोई भी बहुत बड़ा काम है नहीं। तो सबसे पहले LCM निकालेंगे 450, 825 और 675 का। बहुत बारीकी से करना है, ध्यान से, इसमें कैलकुलेशन मिस्टेक हो सकता है। पाँच से करेंगे पाँच नब्बे, पाँच से सोलह पंचे अस्सी, पाँच पच्चे पच्चीस, तेरह पच्चे पैंसठ, पाँच पच्चे पच्चीस, फिर पाँच से करेंगे पाँच से अठारह, पाँच से तैंतीस, पाँच से सत्ताईस, फिर तीन से कर देते हैं, तीन छः के अठारह, तीन से ग्यारह, तीन नंबर सत्ताईस, फिर तीन से करेंगे तीन दूना छः, तीन एक ग्यारह, तीन तीन नौ। अब सब प्राइम नंबर आ गया तो यहीं पे रहने देना है। तो LCM बराबर हो जाएगा पाँच गुना पाँच गुना तीन गुना तीन गुना दो गुना ग्यारह गुना तीन। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो इसका मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा चौदह हजार आठ सौ पचास, है ना, हम करके भी दिखा देंगे, चौदह हजार आठ सौ पचास। पाँच गुना पाँच पच्चीस तिया पचहत्तर, पचहत्तर गुना छः, यहाँ तक है ना, पाँच गुना पाँच पच्चीस तिया पचहत्तर गुना छः, पचहत्तर गुना छः होता है साढ़े चार सौ, है ना, ये तो सबको पता है, गुना तैंतीस, तो पैंतालीस गुना तैंतीस, पाँच तिया पंद्रह, चार तिया बारह एक तेरह, पाँच तिया पंद्रह, चार तिया बारह एक तेरह, पाँच आठ चार एक, चौदह हजार आठ सौ पचास आपको यहाँ दिख भी रहा होगा, चौदह हजार आठ सौ पचास। तो ये आपका LCM आ गया। अगर हम HCF की बात करें, HCF निकालने का तरीका क्या होता है, सबसे पहले दो छोटी संख्या साढ़े चार सौ, छः सौ पचहत्तर, इसको भाग कीजिए साढ़े चार सौ से छः सौ पचहत्तर को एक बार में, पाँच दो दो, इसको साढ़े चार सौ से तो दो बार में साढ़े चार सौ, मतलब ये साढ़े दो सौ पच्चीस आया। फिर इस दो सौ पच्चीस से अब आठ सौ पच्चीस को भाग करेंगे, दो सौ पच्चीस से आठ सौ पच्चीस को भाग, तो दो तिया छः, तीन बार में, पाँच तिया पंद्रह, दो तिया छः एक सात, दो तिया छः, छः सौ पचहत्तर जीरो, बारह में सात गया पाँच और सात में छः गया एक, एक सौ पचास से एक सौ पचासी होगा ना, हाँ, फिर दो सौ पच्चीस तो एक सौ पचास, तो यहाँ पे बच जाएगा पाँच सात पचहत्तर, फिर यहाँ डेढ़ सौ, तो पचहत्तर गुना दो डेढ़ सौ, तो HCF क्या आ गया, पचहत्तर। अब HCF आ गया, LCM आ गया तो डिफरेंस नहीं निकाल लेंगे आप। डिफरेंस क्या करना है, LCM माइनस HCF। तो चौदह हजार आठ सौ पचास माइनस पचहत्तर, सॉल्व करेंगे, दस में पाँच गया पाँच, चौदह में सात गया सात, है ना, उसके बाद यहाँ बचा सात, ओके, तो चौदह हजार सात सौ पचहत्तर क्या आया भाई, चौदह हजार सात सौ पचहत्तर जो है ना आपको ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है। ये इसके LCM और HCF का अंतर है। इससे बढ़िया क्वेश्चन क्या हो सकता है कि आपको LCM निकालना था, HCF निकालना था और दोनों का डिफरेंस आपको पता करना था। तो बहुत शानदार क्वेश्चन है। अंतिम और बढ़िया क्वेश्चन, अंतिम और बढ़िया क्वेश्चन CTET 2021 का प्रश्न है। इसको थोड़ा सा हम लोग ध्यान से देखते हैं। कह रहा है कि 40, 50, 60 का LCM और 40, 50, 60 का HCF दोनों का एक तरह से फ्रैक्शन निकालना है, मतलब LCM बटे HCF। तो सबसे पहले आपको 40, 50 और 60 का क्या निकाल देना है, LCM निकालिए। तो इसको हम करें दो से, देखिए दो से 20, दो से 25, दो से 30, फिर करते हैं पाँच से, पाँच चौके बीस, पाँच पच्चे पच्चीस, पाँच छः के तीस, फिर करते हैं दो से, दो दूना चार, दो तिया छः, पाँच तिया पंद्रह गुना दो तीस, तीस गुना दस, तीन सौ गुना दो छः सौ। LCM क्या आ गया भाई, छः सौ। दोबारा कर लीजिए, दो पंचे दस दूना बीस, दूना चालीस, पंचे दो सौ गुना तीन छः सौ। ये तो आपने LCM ले आया। अब HCF निकालेंगे तो पहले दो छोटी संख्या चालीस से पचास को भाग दे दीजिए, दस, दस से चालीस को भाग दे दीजिए, चार बार में चालीस कट गया। फिर दस से आप सीधे साठ को भाग दे दीजिए, कट गया। तो आपका HCF क्या हो गया, दस हो गया। अब आपसे बोला जा रहा है कि दोनों इस तीनों का LCM बटे HCF, तो LCM आपने क्या निकाला है, मतलब LCM बटे HCF, डायरेक्ट सोच लीजिए। तो LCM क्या है भाई, LCM है आपका 600, है ना, 600, और HCF क्या है भाई, 10। तो 600 बटे 10 कटा देंगे तो मेरा आंसर क्या आ जाएगा, 60, और यही आपका उत्तर है। तो 60 ऑप्शन नंबर ए में यहाँ दिख भी रहा है। तो क्वेश्चन में कुछ ज्यादा दम नहीं था, आपको सीधा तीनों संख्याओं का सबसे पहले LCM निकालना था, उसके बाद उसका HCF निकालना था और उस दोनों का फ्रैक्शन निकालना था। फ्रैक्शन यहाँ पे बटे में कुछ नहीं आया तो कोई बात नहीं, तो 60 मेरा सही जवाब है और ये बेस्ट क्वेश्चन था। तो चलिए आज का प्रश्न यहीं पे समाप्त होता है और हम इसी तरह आपके साथ मिलते रहेंगे और आपके लिए बहुत बेहतरीन तक क्वेश्चन, बहुत बेहतरीन तरह के क्वेश्चंस हम लेकर आते रहेंगे। तो चलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पे लाइक कीजिए, वीडियो पे कमेंट करें और उन लोगों तक भी हमारा वीडियो पहुंचाए जिनको ज़रूरत हो या जो CTET की तैयारी कर रहे हैं। तो जल्दी से ये सब आप काम कर लीजिए। बाकी मैंने आपको आज बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन सिखाया है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। आज के लिए शुक्रिया।